Good morning to all of you. सभी लोग लाइव आ जाए, आपका क्लास स्टार्ट हो चुका है और एक बार कमेंट करके बताइए मेरा ऑडियो और वीडियो आप सभी तक प्रॉपर जा रहा है कि नहीं जा रहा है। Am I audible and visible to all of you? मेरे प्यारे बच्चों कमेंट करके जरूर बताएंगे कि मेरा ऑडियो और वीडियो स्टार्ट हो चुका है और एक बार कमेंट करके बताइए मेरा आप सभी तक प्रॉपर जा रहा है। बिल्कुल मेरा ऑडियो और वीडियो आप सभी तक प्रॉपर जा रहा है, तो एक बार वीडियो को शेयर कर दें और वीडियो को लाइक कर दें बच्चों। आज का जो क्लासेज होने जा रहा है क्रैश कोर्स का ये तीसरा लेक्चर है और आज हम लोग बायोलॉजी का क्लासेस करने जा रहे हैं। बच्चों आज का क्लासेस में हम लोग Skeleton System, मानव का जो कंकाल तंत्र होता है जिससे प्रश्न पूछे जाते हैं। हाँ, B.sc Nursing paramedical ITI में बहुत सारे क्वेश्चन पूछे गए हैं। एग्रीकल्चर की बात करें तो वहां पे भी क्वेश्चन पूछे हैं। तो आज हम लोग इस चैप्टर को अध्ययन करेंगे। बच्चों आपको फील आएगा, अभी तक आपने सुना है कि आपके शरीर में 206 हड्डी होते हैं। आज के क्लासेस में मैं 206 हड्डी का फील करवाऊंगा कि आखिर 206 हड्डी कौन-कौन है, कहां-कहां पे है। आप काउंट कर सकते हो, आप गिन सकते हो, किसी आदमी को सामने रखकर आप उसकी 206 हड्डियां बता सकते हैं बच्चों, ठीक है। तो वीडियो को शेयर कर दे। आज के क्लासेस में हमारे साथ काजल गुप्ता, प्रिया कुमारी, राजलक्ष्मी, प्रीति, मिस्टर खान, काजल गुप्ता, संतोष, विपिन सिंह, अंजल, प्रिया, काजल गुप्ता, मिस्टर खान, रजन गुप्ता समेत बहुत सारे स्टूडेंट आज के क्लासेस कर रहे हैं। तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। Let's begin the session with full of energetic. वाले जो स्टूडेंट हैं वो ध्यान देंगे, मैं इस चैप्टर को डीपली पढ़ाऊंगा। यानी कहने का मतलब ये चैप्टर दो लेक्चर में आपका कंप्लीट होगा। पहला लेक्चर आज हम लोग Skeleton System के बारे में पूरा अध्ययन कर लेंगे। अगली जो क्लासेज होगी, I think कल भी मैं क्लासेज करवाऊंगा, एप्लीकेशन पे मैसेज चला जाएगा। कल की क्लासेज में हम लोग सारा ज्वाइंट्स का अध्ययन कर लेंगे, क्योंकि मुझे पता है कुछ कुछ बच्चे B.sc Nursing का एग्जाम देंगे, बीएससी एग्रीकल्चर के देंगे, बी फार्मा के देंगे, देना भी चाहिए, क्यों नहीं देना चाहिए। बीसीसीई का एग्जाम जो होता है वो बिहार की एग्जाम होती है, तो आपको पार्टिसिपेट करना चाहिए उसमें, ठीक है। तो उसमें सब प्रश्न पूछे जाते हैं कि कौन सा joint, saddle joint, private joint, ये सब कहाँ पे है, हिंज ज्वाइंट कहाँ पे है, उसकी जानकारी दूंगा। और ये चैप्टर से जो बीमारियां होती है, टेटनी हो गया, मस्कुलर डिस्ट्रोफी हो गया, ठीक है, ये सब बीमारियां का भी बारे में बात करूंगा कल की क्लासेस में, अगला लेक्चर में। तो आपने समझ गया लेक्चर किस तरीका से आपको समझाया जाएगा। तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। Let's begin the session with full of energetic. Sir screen पे लाइन आ रहा है, अच्छा ठीक है, वो लाइन आ रहा है। आ, अगली बार देखो एक चीज और बता दूं, दो चार दिन टेक्निकल टीम जो है छुट्टी पे गए हुए हैं, ठीक है, कोई पर्सनल रीजन के कारण वो छुट्टी लिए हैं, इसीलिए क्लासेस जो है बच्चों मुझे खुद स्टार्ट करना पड़ता है और मैं इतना टेक्निकली जो है वो मतलब नहीं कर पाता हूं, ठीक है। अब धीरे धीरे सीख गया हूं, तो थोड़ा सा कोऑपरेट करें, चार पांच मिनट दस मिनट अगर क्लासेस डिले होती है तो आपको कोऑपरेट करना है बच्चों, ठीक है, कोऑपरेशन जरूरी है। तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। Skeleton System, मानव कंकाल तंत्र, ठीक है, मानव कंकाल तंत्र के बारे में हम लोग अध्ययन करेंगे। उससे पहले बच्चों एक मोटिवेशन मैं आपको बता दूं, समय के पास इतना समय नहीं है कि वो आपको दोबारा समय दे सके। बात को समझिएगा, टाइम, समय क्या चीज है, सबसे कीमती और सबसे मूल्यवान चीज है बच्चों। समय के पास भी इतना समय नहीं है कि वो आपको दोबारा समय दे सके। जो तेज बच्चा है वो तो समझ गया होगा, जो नहीं समझा उसको मैं समझा दूं कि आज अगर आप समय जो निकाल रहे हो ना, अपनी कीमती, अपने प्रीशियस टाइम, वो आपके लाइफ में कभी नहीं आएगा, ठीक है, ये चीज है। तो चलिए हम लोग सेशन को स्टार्ट करते हैं। उससे पहले आप देख सकते हैं सारा नोट्स आपको मैं लिखवाऊंगा, समझाऊंगा, एक डाउट नहीं रहेगा, मेरे पे भरोसा रखिए। हाँ, लेकिन आपको डेढ़ घंटे का क्लासेस सिंसियर होकर करना है। कोई बच्चा शो कर कर रहा है, अरे शो कर मत करो यार, ढंग से बैठ जाओ, क्लासरूम की फीलिंग लो, ठीक है। चलिए, तो क्रैश कोर्स की, तो आपको कोर्स कैसे ज्वाइन करना है, प्ले स्टोर से ऐप डाउनलोड करके आप ज्वाइन कर सकते हैं एप्लीकेशन के माध्यम से, या फिर बच्चों पेमेंट प्रोसेस है, फोन पे नंबर, इस नंबर पे कॉल कीजिए। अगर कोई दिक्कत है कोर्स ज्वाइन करने में तो आप हमारा हेल्पलाइन नंबर पचासी चौवालीस इकसठ तिरपन बावन पे कॉल कर सकते हैं, ठीक है। तो चलिए रेडी हो जाइए बच्चों, अब हम लोग बोन गिनते हैं, हड्डियां गिनते हैं, दो सौ छह हड्डियां कहां कहां पे है सर, है ना, हर एक हड्डियां की जानकारी मैं आपको देने जा रहा हूं। तो रेडी हो? चलिए, राखी रानी, काजल गुप्ता, प्रतिभा सिंह, सब लोग रेडी हैं। टाइम आउट नहीं करेंगे, बदमाशी नहीं कीजिएगा तो टाइम आउट आपको नहीं किया जाएगा, ठीक है। तो चलिए हम लोग Skeleton System को अध्ययन करते हैं। थोड़ा सा स्क्रीन पे सर लाइनिंग आ रहा है, उसे जरा सुधार दीजिए, एक मिनट मुझे टाइम दीजिए, मैं सुधारने का कोशिश करता हूं, अगर हो जाए तो बढ़िया। चलिए, शायद सुधर गया होगा लाइनिंग, है ना, ठीक है। तो वीडियो एक बार सारे चैंपियंस लाइक तो कर दो यार, तभी तो स्टार्ट करेंगे, तभी तो मजा है, ठीक है। सर स्मार्ट लग रहे हैं सर जी आज आप तो बहुत, मिस्टर खान, कोई बात नहीं भाई, स्मार्टनेस जो है ना, आप भी बन सकते हैं स्मार्ट। चलो स्टार्ट करते हैं भाई। Skeletal system, human skeletal system, हम लोग मानव कंकाल तंत्र के बारे में आज अध्ययन करने जा रहे हैं बच्चों, ठीक है। आखिर कंकाल तंत्र क्या है सर, इसके बारे में सबसे पहले आपको समझना होगा, ठीक है, कि मानव के आइए डिफिनेशन से समझते हैं। मानव एवं अन्य केशुरुकी प्राणु, के, केशुरुकी प्राणु यानी वर्टिब्रे। बच्चों हम लोग वर्टिब्रे हैं, क्यों सर? क्योंकि हमारे शरीर में वर्टिब्रल कॉलम है, ये हड्डियां देख रहे हो पीछे वाला वर्टिब्रल कॉलम है, इसलिए वी आर वर्टिब्रे। वर्टिब्रे को हिंदू में केशुरुकी प्राणी बोला जाता है। शरीर में अंदर एवं कठोर एकीकृत संरचना पाई जाती है। यह अस्थियां उपस्थियां मांसपेशियां से निर्मित होती है। अस्थियां कहने का मतलब Bones, उपस्थियां कहने का मतलब Cartilage. ठीक है बच्चों, Skeleton System में क्या है? Cartilage है सर, Cartilage यानी उपस्थियों है, Bones है सर, ठीक है, साथ में मसल्स है। पहला प्रश्न यही पूछा गया है बहुत पहले कि human skeletal system consist of, made up of, तो ऑप्शन के अनुसार आपका राइट आंसर होना चाहिए Bones, Cartilage और मसल्स। याद होना चाहिए बच्चों, से निर्मित होती है। सभी अस्थियां विभिन्न प्रकार के संधियों द्वारा एक दूसरे से जुड़ी होती है। जीवों के शरीर की आधारित संरचना को हम लोग कंकाल तंत्र कहते हैं। ठीक है, संधियां में हम लोग आगे बात करेंगे। टेंडन्स के नाम आपने सुना होगा, लिगामेंट्स के नाम सुना होगा। मैं बात करूंगा, आपको समझाऊंगा कि आखिर टेंडन का फंक्शन क्या है, वहां से भी क्वेश्चन पूछे। लिगामेंट का फंक्शन क्या है, वहां से भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। ठीक है, तो आगे बढ़ू, चलिए आगे बढ़ता हूं। ये तो हो गया ह्यूमन Skeleton System के बारे में। बच्चों आप मुझे बताइएगा, एक अडल्ट में बोन की संख्या कितनी होती है, वयस्क में हड्डियां की संख्या कितनी होती है? तो आपको पता होना चाहिए सर 206 हड्डियां होती है। अगर यही प्रश्न, अगर बच्चों यही प्रश्न पूछे बच्चा में, ठीक है, बच्चा में, तो बच्चा में हड्डियां की संख्या कितनी होती है, जल्दी से बताएं कि बच्चा में हड्डी की संख्या कितनी होती है, जल्दी से बताइए। हाँ, तो आप बोलिएगा कि बच्चा में जो हड्डी की संख्या होता है सर 208 होता है। लेकिन बच्चों मेरा एक और प्रश्न, नवजात शिशु, नवजात शिशु यानी जो जन्मजात बच्चा, अभी तुरंत बच्चा जन्म ले रहा है, उसके शरीर में हड्डी की संख्या कितनी होगी साहब, ये तो बताइए, है ना, ये भी आपको बताना है। तो नवजात शिशु में 300 के करीब हड्डियां होती है बच्चों। तो आपको ये तीनों चीज याद रखना है, एक वयस्क में 206, बच्चा में 208, यहाँ पे दो हड्डी एक्स्ट्रा होता है, वो बाद में जब वो बच्चा एडल्ट होता है, वयस्क बनता है, तो ये हड्डी आपस में जुड़ जाते हैं। आपके माइंड में प्रश्न और होगा सर नवजात शिशु में आखिर 300 हड्डी होती है, तो वो हड्डी कहाँ जाता है बच्चों? जो बच्चा होता है ना, उसका हड्डी एक तरह से मतलब टूटा टूटा हुआ फॉर्म में होता है, ठीक है, छोटा छोटा स्ट्रक्चर में होता है। वो जैसे जैसे बढ़ता है, वो जो जहां जहां ज्वाइंट टूटा टूटा रहता है उसमें उसमें भरा जाता है, ठीक है, उसमें <clears throat> मिनरल्स वगैरह भराते रहते हैं, खनिज वगैरह उसमें भरा जाता है। उसके बाद वो प्रॉपर एक हड्डी का निर्माण ले लेता है। तो ये जो तीन सौ 300 हड्डियां हैं वो मिलकर 206 हड्डियां बन जाता है। ये चीज याद होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ो, बिल्कुल आगे अब बात करते हैं कि सर बोन की अध्ययन को कहते क्या है। देखो एक टर्म होता है ओस्टियोलॉजी। कहीं पे बायोलॉजी में लॉजी लगा हुआ रहे तो इसका मतलब होता है टू स्टडी, ठीक है। लॉजी का मतलब बच्चों टू स्टडी, ओस्टियो मतलब बोन, जो बोन की अध्ययन करे उसे ओस्टियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। अस्थियों की अध्ययन को हम लोग ओस्टियोलॉजी कहते हैं। और जो बोन का डॉक्टर होते हैं ना, उसमें आईएसटी लगा दो, ओस्टियोलॉजिस्ट, है ना बच्चों। एक चीज और, उपस्थियां यानी Cartilage. देखो सबसे पहले शरीर में Cartilage का निर्माण होता है, उपास्थियों का निर्माण होता है, उसके बाद अस्थियों का निर्माण होता है, ठीक है, याद रखिएगा। सबसे पहले Cartilage बनेगा, Cartilage से बोन बनता है। तो अगला प्रश्न ये भी पूछा जाता है, ये दोनों प्रश्न पूछे हुए हैं Paramedical के एग्जाम में, ठीक है। उपस्थियों का अध्ययन को कोंड्रियोलॉजी कहते हैं, ठीक है। क्या उसे बोला जाता है बच्चों? कोंड्रियोलॉजी, जो उपस्थियों की अध्ययन करता है, ठीक है। चलिए, कोशिकाओं के नए हड्डियों विकास गठन की प्रक्रिया को अस्थि भवन, अस्थि भवन यानी बोन डेवलपमेंट कहते हैं। This is a process to develop your bone, to develop your skeletal system, ठीक है बच्चों। चलिए, तो देखो समानता बात आती है कि सर हमारे शरीर में बोन का डेवलपमेंट कितने वर्ष तक होता है, तो 20 से 25 वर्ष तक मैक्सिमम मान के चलो। मैं तो बोलूं कि 18 साल तक आपका जितना हाइट बढ़ गया ना, 18 से 20 साल तक, उससे ज्यादा आप लंबा नहीं होगे। अगर हाथ आपका, आपका शरीर 6 फीट का बन गया तो आप 6 फीट के पूरे जिंदगी रह जाएंगे। ऐसा नहीं है कि आपका ये जो ग्रोथ है बच्चों वो लगातार चलते रहेगा, ठीक है। ये एक तरह का जो है मतलब कुछ फिक्स टाइम तक आपका ग्रोथ हो सकता है। कोई बच्चा बोलेगा नहीं सर बाद में तो हम कैल्शियम का टैबलेट खूब खा लेंगे। नहीं बच्चों, बाद में कैल्शियम के टैबलेट खाइए, कुछ भी खाइए, ग्रोथ नहीं होगा बोन का, ठीक है। एक फिक्स टाइम होता है 20 से 25 वर्ष में आपका जो डेवलपमेंट होना रहेगा डेवलप हो जाइएगा, ठीक है। तो चलिए आगे बढ़ता हूं, आगे बढ़ू, ठीक है।
सर इंग्लिश भी बोलिए, बिल्कुल इंग्लिश में भी बोलूंगा। देखो यही चीज तो है, मैं बार बार इंग्लिश हिंदी दोनों इसलिए बोलता हूं ताकि तुम लोग अच्छे से समझो। चलो आगे बढ़ता हूं। अब देखो थोड़ा सा यहां पे ध्यान देना। अब फंक्शन ऑफ स्केलेटल एक क्वेश्चन यहां से भी पहले पूछे जाते हैं, लेकिन आपको पता होना चाहिए, ठीक है। आपको क्या पता होना चाहिए, आप जरा जानते हैं तो मुझे कमेंट करके बताइए। Function of skeletal system, skeletal system यानी मानव कंकाल तंत्र का फंक्शन, कार्य आप जरा बताइएगा तो मुझे खुशी होगी, वरना मैं तो बताऊंगा ही क्या होता है Skeleton System का फंक्शन क्या होता है। बच्चों ध्यान दीजिएगा, है ना, अच्छे से ध्यान दीजिएगा, मैं सारा फंक्शन आपको बताऊंगा। पहला प्रोटेक्शन ऑफ इंटरनल ऑर्गन, ठीक है। Skeleton System ये जो आपका रिबकेज है बच्चों, ये क्या कर रहा है सर? रिबकेज ये जो है सर, अंदर वाला ऑर्गन हार्ट जो है, हार्ट एक तरह का विसरल ऑर्गन है। विसरल ऑर्गन कहने का मतलब बहुत ही नाजुक अंग, ठीक है, उसको प्रोटेक्शन दे रहा है। तो बोल सकते हैं ना कि Skeleton System जो है सर वो प्रोटेक्शन करता है, प्रोटेक्शन ऑफ इंटरनल ऑर्गन यानी अंदर वाला अंग को प्रोटेक्शन। हिंदी में लिख लो, आंतरिक अंगों को सुरक्षा प्रदान करता है। अच्छा बच्चों दूसरा फंक्शन आप बताइए, आप भी तो जानते होंगे कुछ। तो एक बच्चा बोलेगा सर हेल्प्स इन मूवमेंट। अगर हम लोग ऐसे चल रहे हैं, मूव कर रहे हैं, लोकोमोशन कर रहे हैं, तो विद द हेल्प ऑफ आपको समझ में आ जाना चाहिए कि हम लोग मूवमेंट कर रहे हैं with the help of skeletal system. मानव कंकाल तंत्र जो हमारी हड्डियां है उसके मदद से हम लोग चल फिर रहे हैं। तो अगला पॉइंट आप लोग लिख सकते हैं हेल्प्स, हेल्प्स इन मूवमेंट, यानी कहने का मतलब संचलन में, संचलन में, अरे भाई सहायता, हाँ संचलन में सहायक होता है सर, मूवमेंट में, लोकोमोशन करने में। सर हम ऐसे चल रहे हैं, ऐसे मूव कर रहे हैं, हाथ इधर उधर कर रहे हैं sir, due to skeletal system. बच्चों मैं बताऊंगा कौन कौन हड्डी होता है, ह्यूमरस, रेडियल, अल्ना, सब मैं सिखाऊंगा भाई, बस अभी लेक्चर में बने रहो, ठीक है। अगर फील लेना है वास्तविक में, किसी के सामने हड्डियां का नाम बताना है, उसको हाथ धर के बोल रहे ये हड्डी है, ये हड्डी है, ये हड्डी है, तो लास्ट तक रहना पड़ेगा, तब जाकर समझ में आएगा, ठीक है। तो समझ गए, आगे बढ़ते हैं। ये चीज है। एक पॉइंट और एक बच्चा और बोल सकता है, क्या बोलेगा सर कि certain shape, certain shape and support. Hindi में क्या हुआ सर? निश्चित आकृति निश्चित आकृति एवं सहारा। समझिएगा बच्चों, इस पॉइंट को समझिएगा। ये जो आपका ब्रेन है, ये राउंड या ओवल शेप, जो भी शेप बोलिए, है ना, ये इस टाइप का शेप है। क्यों है sir? Due to skeletal system. ये जो खोपड़िया है ना स्कल, इसी का तो शेप है। हाथ का शेप ऐसा क्यों है? क्योंकि हड्डी ऐसा है। तो Skeleton System बच्चों शेप भी डिसाइड करता है और सपोर्ट भी तो करता है। कैसे नहीं सपोर्ट कर रहा है? आप किसी चीज को उठा रहे हो तो with the help of hand skeletal system लग रहा है, तो ये आपको सपोर्ट भी कर रहा है बच्चों, ठीक है। और क्या बोल सकते हैं? और बोलिएगा, एक चीज बहुत इंपॉर्टेंट चीज छूट गया बच्चों, जो पुराने बच्चे हैं वो सोचिए, आपको मैं बताया था बोन मैरो, अस्थि मज्जा, वो है क्या? वो आरबीसी का निर्माण करता है। तो बोन मैरो होता कहां सर? बोन मैरो हड्डी में तो ही होता है, ठीक है। तो फॉर्मेशन ऑफ ब्लड सेल, अगला पॉइंट लिखिएगा, फॉर्मेशन ऑफ ब्लड सेल, यानी कहने का मतलब रक्त कोशिका। इसमें बहुत कुछ होता है बच्चों, डब्ल्यू बी प्लेटलेट्स वगैरह भी होता है, डब्ल्यू बी सी आरबीसी, ठीक है, प्लेटलेट्स में रक्त कोशिका का निर्माण करता है, रक्त कोशिका का भी निर्माण करता है सर, बिल्कुल करता है, इसमें पूछने की बात क्या है, ठीक है। अब एक चीज और लिख लीजिए, इतना लिख लिए, इतना पॉइंट लिख लिए, तो एक चीज और लिख लीजिए, स्टोरेज ऑफ मिनरल। ये क्या लिखा रहे हैं sir? Storage of minerals and fats. देखो बच्चों, इसमें लिख लो, जैसे मेन रूप से क्या होता है, कैल्शियम एंड फॉस्फोरस। देखो ये खनिज का भी तो स्टोरेज करता है। बोन किस चीज का बना हुआ है? कैल्शियम का सर, इसमें फॉस्फोरस भी होता है, ठीक है। तो ये पांच पॉइंट आपको याद होना चाहिए, Skeleton System का फंक्शन है बच्चों, ठीक है। ब्लड सेल का निर्माण जैसे आ, बोन मैरो होता है, अस्थि मज्जा, उसमें बच्चों आ, लाल रक्त कोशिका का निर्माण होता है, साथ में प्लेटलेट्स का भी निर्माण होता है, श्वेत कोशिका का निर्माण होता है, ठीक है। चलिए, और ये जो निर्माण, ये मैं आपको पढ़ा चुका हूं बच्चों, ठीक है, ब्लड वाला चैप्टर में मैं पढ़ाया हूं, वहां पे मेन जो फुल कोर्स चल रहा था उसमें कि एक टर्म आता है हेमेटोपियोसिस, ठीक है, हेमेटोपियोसिस, ये टर्म क्या है? पियोसिस मतलब फॉर्मेशन, हेमेटो मतलब आरबीसी, रेड ब्लड सेल, यानी ब्लड का निर्माण करने की जो प्रोसेस है, प्रक्रिया है, एक टर्म बायोलॉजी में दिया गया, इसे हेमेटोपियोसिस बोला जाता है। क्यों बताया मैं यहाँ पे, आपके माइंड में ये चीज होना चाहिए ताकि अगर आप बीएससी का एग्जाम वगैरह देते हो, नीट वगैरह का एग्जाम देते हो, तो क्वेश्चन पूछे तो आप टैकल कर सको, ऐसा नहीं लगे कि क्वेश्चन आप नहीं बनाए हो। हेमेटोपियोसिस बोला जाता है, ठीक है। चलो आगे बढ़ू, लिख देता हूं, लो ये एक टर्म है पियोसिस। रक्त कोशिका का निर्माण का आ, होने का जो प्रक्रिया है उसे हेमेटोपियोसिस बोला जाता है, ठीक है। Formation of red blood cell, RBC. Sir पहले थोड़ा मसल्स के बारे में बताइए। देखो पहले Skeleton System समझेंगे, मसल्स मैं लूंगा, ऐसा नहीं कि मसल्स में नहीं पढ़ाऊंगा, मसल्स मैं बताऊंगा भाई। ये चैप्टर अभी समाप्त नहीं हुआ है, मैं बोला ना ये चैप्टर मैं डीपली जाऊंगा, टेंशन मत लो। ऋतिक राज कौन पूछ रहा है, ठीक है। चलो आगे बढ़ू। हाँ प्रिया वर्मा, अरे बताऊंगा, हाँ ठीक है ठीक, प्रिया वर्मा सही बोल रहे, नीट का एग्जाम उतना भी सस्ता नहीं है सर। ऋतिक राज, चलो आगे बढ़ते हैं। अब समझते हैं बच्चों टाइप्स ऑफ Skeleton System, यानी Skeleton System कंकाल तंत्र का टाइप समझते हैं, ठीक है। ये दो तरह का होता है, एक होता है एक्सोस्केलेटन और दूसरा होता है इंडोस्केलेटन। क्या सर? एक होता है एक्सोस्केलेटन और दूसरा होता है इंडोस्केलेटन। अच्छा यहाँ पे नहीं है, यहाँ पे समझिएगा। एक होता है, इसका टाइप्स की बात करें, एक होता है एक्सोस्केलेटन और दूसरा होता है इंडोस्केलेटन। देखो बच्चों ये टर्म से ही आपको पता चल रहा है, एक्सोस्केलेटन कहने का मतलब वैसा हड्डी जो बाहर बाहरी में स्थित हो और इंडोस्केलेटन अंदर वाला में स्थित हो, ठीक है। यानी सबसे पहले बात करते हैं एक्सोस्केलेटन, तो एक्सोस्केलेटन यानी बाहरी कंकाल, ठीक है बच्चों। तो इसको समझिएगा, बाहरी कंकाल जंतुओं के शरीर की बाहरी सतह पर उपस्थित उन शारीरिक संरचना को हम लोग एक्सोस्केलेटन कहते हैं। जैसे देखिए इसमें क्या क्या आता है, बस याद रखिए, जैसे फीदर वगैरह हो गया, पंख हो गया, ये एक तरह का एक्सोस्केलेटन का पार्ट है। पंख के साथ साथ आप बोल सकते हैं स्केल, घेंगा देखे हो, घेंगा में स्केल होता है, घेंगा जिसे सल्क बोला जाता है, स्केल का मतलब अस, स्केल घेंगा में <clears throat> हाँ। इसके साथ साथ बच्चों हेयर हो गया, और इसमें नाखून को क्या बोला जाता है इंग्लिश में, आ, स्केल हो गया, मछली वगैरह में होता है बच्चों, ऊपर में चोइयां तोइयां नहीं होता है, रेप्टाइल्स में होता है। हेयर हो गया, अरे नाखून लिख लो, ठीक है, मुझे याद नहीं आ रहा है। ये सब जो है बच्चों, बाल हो गया, नाखून हो गया, स्केल हो गया, फीदर हो गया, ये एक्सोस्केलेटन का पार्ट है, देख लो, क्योंकि ये आपको शरीर से बाहर मिल रहा है, ठीक है, तो ये याद रखिएगा। कुछ कुछ जैसे ऑर्गेनिज्म है उसमें सिर्फ एक्सोस्केलेटन ही पाया जाता है। वो कौन सा ऑर्गेनिज्म है? जैसे कछुआ हो गया, कछुआ देखा है? कछुआ क्या बाहरी वाला जो वो से, सेल होता है, जो कवरिंग होता है, वो कितना कठोर होता है, उस पर ट्रक भी चढ़ जाए ना तो वो नहीं टूटेगा, ठीक है। तो कछुआ में एक्सोस्केलेटन होता है। इसके साथ साथ घेंघा, घेंघा याद रखिएगा, घेंघा हो गया। और आपको याद रखना है केकड़ा, ये सब तुम लोग जानते होगे, आदि लिख लो, ठीक है। चलिए अब इंडोस्केलेटन की बात करते हैं। इंडोस्केलेटन हम लोग डिटेल से पढ़ेंगे, है ना। इंडोस्केलेटन हम लोग बिल्कुल डिटेल से पढ़ेंगे, यानी अंत कंकाल कोशिका बोला जाता है। जंतुओं के शरीर के भीतर स्थित होते हैं बच्चों, ये याद रखिएगा। और ये जो होता है वो इंटरनल ऑर्गन, कुछ देर पहले मैं बता रहा था, आंतरिक ऑर्गन का सुरक्षा प्रदान करने में मदद करता है। इसको हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। और ये कोर्डेटा में पाया जाता है। हम लोग किसमें आते हैं, आपको पढ़ाए हैं, हम लोग कोर्डेटा संघ में आते हैं, ठीक है। और ये स्टार्ट कहां से होता है? एकाइनोडर्माटा से स्टार्ट हो जाता है। सारा कुछ आपको बताया हुआ है। एकाइनोडर्माटा क्या है सर, कोर्डाटा क्या है सर। तो बी आर कोर्डाटा, हम लोग कोर्डाटा के अंदर आते हैं, तो कोर्डाटा संघ में इंडोस्केलेटन पाया जाता है और इंडोस्केलेटन के हम लोग डिटेल अध्ययन करने जा रहे हैं, ठीक है बच्चों। ये चीज था, एक छोटा सा टर्म था एक्सोस्केलेटन और इंडोस्केलेटन। इसका डिफरेंस देख लीजिए, पहला पॉइंट आपको मिल जाएगा। एक्सोस्केलेटन में क्या कहता है, ये शरीर की बाहरी सतह पर स्थित होता है, जैसे बाल हो गया, हेयर हो गया, है ना। उसी तरीका से अंत कंकाल की बात करें तो यह शरीर के अंदर स्थित होता है सर। अभी मैं बात करूंगा टोटल। यह शरीर का मध्यचर्म मेसोडर्म, ये है क्या सर? देखो एम्ब्रियोनिक लाइफ में जब शिशु का डेवलपमेंट होता है तो जनरली तीन जो सेल ब्लास्टुला, मोरुला ऐसा बनता है, वहां पे मेसोडर्म, इंडोडर्म और एक पेरीडर्म होता है, ठीक है, शायद पेरीडर्म होता है, हाँ, तीन लेयर होता है। ये तीन लेयर से आप जो ये पूरा ऑर्गन देख रहे हैं ना, ये डेवलप हो जाता है। तो मेजोडर्म और एक्टोडर्म से, सॉरी एक्टोडर्म होता है बच्चों, ठीक है, एक्टोडर्म होता है, एक्टोडर्म, मेसोडर्म और इंडोडर्म, ठीक है। एक्टोडर्म से निर्मित होता है, मेसोडर्म और एक्टोडर्म से। ये क्वेश्चन Paramedical में नहीं पूछेगा, ये क्वेश्चन जो B.sc Nursing का एग्जाम देगा, बीसीईसी वाला देगा, वहां पे ये क्वेश्चन पूछेगा कि जो एक्सोस्केलेटन होता है वो एक्टोडर्म, एक्टोडर्म प्लस मेसोडर्म का कॉम्बिनेशन से बनता है, ठीक है। एक बच्चा बोल रहा था कुछ देर पहले कि सर नीट जो है वो उसका लेवल इतना शान है। देखो नीट का बायोलॉजी का जो लेवल है ना, आप लोग टैकल कर सकते हो। Biology to the point NCERT रहता है बच्चों नीट में। इलेवेंथ और ट्वेल्थ का एनसीईआरटी बुक जो कमांड कर लिया, वो बायोलॉजी का 90 क्वेश्चन नीट में आते हैं, वो 80 क्वेश्चन करके आएगा, लेकिन पूरी अच्छी तरीका से एनसीईआरटी दोनों बुक होना चाहिए इलेवन ट्वेल्थ अच्छी तरीका से। ये लेकिन टफ एग्जाम क्यों हो जाता है सर? नीट इसलिए टफ हो जाता है क्योंकि 180 मिनट में 180 क्वेश्चन का पेपर सोल्व करना, जहां पे फिजिक्स भी पूछे जा रहे हैं और केमिस्ट्री भी पूछे जा रहे हैं, और फिजिक्स और केमिस्ट्री का लेवल थोड़ा सा होता है, ठीक है। मैं पार्टिकुलर बायोलॉजी का मैं बात कर रहा हूं, इसीलिए मैं बोलता हूं ये नीट में क्वेश्चन पूछे हुए हैं, और ये ऑब्वियस सी बात है नीट का क्वेश्चन पूछे हुए हैं, आप देख लीजिएगा प्रीवियस ईयर उठाकर, ठीक है, क्योंकि बायोलॉजी का लेवल इलेवन ट्वेल्थ ही होता है। चलिए, तो और एक चीज टफ ये भी बना देता है कि इसका जो कट ऑफ है बहुत हाई जाता है, ठीक है। कुछ कुछ बच्चे तो फुल में फुल मार्क्स ले आते हैं, इसलिए ये एग्जाम टफ हो जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। एक बच्चा इमो सर प्लीज काजल दे दी, नो स्पैम प्लीज। अच्छा कोई स्पैम कर रहा है क्या सर? बाहरी सतह पर स्थित हो जाएगी दूसरे से नहीं बोलना। हाँ ठीक है, चलिए ये अब बात को समझिए। मेसोडर्म से निर्मित क्या होता है? अंतकाल। हम लोग जो है ये मतलब इंडोस्केलेटन जो हमारे शरीर में अंदर वाला जो Skeleton System है, कंकाल तंत्र है, वो मेसोडर्म से निर्मित है। इसमें मृत ऊतक पाए जाते हैं बच्चों, डेड टिश्यू इसे बोला जाता है। इसीलिए मैं नाखून बोला था, नाखून एक तरह का आपका डेड सेल है, ठीक है। नाखून डेड सेल है, इसे काट दो ना, कुछ भी कर दो, आपको फर्क नहीं पड़ेगा। लेकिन सर अंदर वाला काटते हैं तो दर्द होता है, क्यों? क्योंकि वो मांस से, मांस, मसल से वो सटा हुआ है, ठीक है, उसके साथ चिपके हुए है, तो जब उसको उखाड़ोगे तो दर्द तो होगा ही, ठीक है, याद रखिएगा। यह इसमें जीवित ऊतक होते हैं, ये लिविंग टिश्यू होता है।
इसमें पेशी तंतु आंतरिक सतह पर जुड़े होते हैं, इसमें पेशी तंतु बाहरी सतह पे जुड़े होते हैं, ठीक है। जैसे देखो नाखून से समझेंगे कि इसमें जो मांसपेशियां है वो अंदर जुड़ा हुआ है आंतरिक सतह पे, नाखून ऊपर है। लेकिन अगर बात करें बच्चों इंडोस्केलेटन अंतकाल कंकाल में, तो इसमें देखिएगा जैसे ये यहाँ पे हमारा स्टर्नम है, ये हड्डी स्टर्नम है, स्टर्नम के ऊपर मसल्स है, यानी बाहरी बाहर मांसपेशियां है और अंदर हड्डी है। ये चीज यहाँ पे समझाने का आपको बताया जा रहा था, ठीक है। आगे बढ़ो, चलो आगे आप समझते हैं। अतः कंकाल तंत्र की संरचनात्मक भाग अब समझते हैं। देखो बच्चों कंकाल तंत्र में जनरली हम लोग को Bones का अध्ययन करना है और Cartilage का डिटेल हम लोग को अध्ययन करना है Bones का। मैं आपको Bones, हर एक Bones बताऊंगा, ठीक है। अब बात आती है कि सर जो हड्डी होती है वो किस चीज से निर्मित होती है। तो मेरे प्यारे बच्चों यहाँ पे आप लिख लीजिएगा कुछ पॉइंट्स। जो बोन होते हैं इसमें आ, हाँ कोलेजन फाइबर, कौन सा फाइबर होता है सर? कोलेजन फाइबर, इसके साथ साथ कैल्शियम और इसके साथ साथ मैग्नीशियम का सॉल्ट होता है, ठीक है बच्चों। याद रखिएगा ये एक तरह का कनेक्टिव टिश्यू है, लेकिन हार्ड कनेक्टिव टिश्यू है। एक और पॉइंट लिख लीजिए, हार्ड कनेक्टिव टिश्यू, ये सब पूछे हुए हैं इसीलिए मैं लिखवा रहा हूं। हार्ड कनेक्टिव टिश्यू यानी कठोर संयोजी ऊतक, ठीक है। चलिए थोड़ा सा पतला लिखते हैं, और इसमें आप लिख सकते हैं हाँ वो तो इन लोग का बायोलॉजी का टेस्ट नहीं हुआ है, अगला संडे को कर दीजिए बायोलॉजी का टेस्ट इन लोगों का। एक बार तुम लोग कमेंट करके बताना कि बायोलॉजी का टेस्ट कब से तुम लोग का नहीं हुआ है, ठीक है। अगला संडे बायोलॉजी का टेस्ट मैं करवा दे रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं ना। CaCO3 हम कैल्शियम फॉस्फेट प्लस, अरे भाई कैल्शियम कार्बोनेट का लिख रहे हो, चलो ठीक है। हाँ अस्थियों की या हड्डियां काजल गुप्ता, कोई बात नहीं, चलो ठीक है। इतना टाइप कर लेते हो तो अच्छा टाइपिंग तुम्हारा है, या गूगल से उठा के छाप देते हो, ठीक है। देखो कठोर संयोजी ऊतक यहां तक हो गया, क्या पढ़ा रहे हैं, Bones पढ़ा रहे थे। देखो बच्चों इसमें एक टर्म होता है ओसिफिकेशन, याद रखिएगा क्या मैं बोल रहा हूं, ओसिफिकेशन, ओसिफिकेशन।
ये एक टर्म है, अभी हमने कुछ देर पहले आपको बताया उपस्थियों यानी Cartilage से अस्थियों का निर्माण होता है। इस प्रोसेस को हम लोग ओसिफिकेशन बोलते हैं। तो इसको लिख सकते हैं बच्चों, अस्थियों यानी Cartilage, हाँ सॉरी उपस्थियों ना होगा यार, चलो अस्थियों का निर्माण उपस्थियों से होता है। इस टर्म को हम लोग ओसिफिकेशन बोलते हैं। ठीक है बच्चों, याद रखना ये एक तरह का कैसा कनेक्टिव टिश्यू है सर, हार्ड कनेक्टिव टिश्यू है। मैं साइड हो रहा हूं इसलिए ताकि जो स्क्रीन पे चीज लिखा हुआ है वो आप जरूर एक बार पढ़ लेंगे। ठीक है, चलिए अब बात को समझते हैं। एक टर्म यहां पे और मेंशन मैं करवाना चाहूंगा कि अस्थियों जो बोन होती है उसके ऊपर में एक तरह का कनेक्टिव टिश्यू पाया जाता है जिसे हम लोग फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू बोलते हैं। तो बोन की सतह पे, बोन के सतह पर फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू पाया जाता है। कौन सा टिश्यू बच्चों? Fibrous connective tissue. ये कनेक्टिव टिश्यू का सारा टाइप मैंने पढ़ा चुका हूं, ठीक है। तो फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू इसी के अंदर देखो दो टर्म, एक लिगामेंट और एक Cartilage. ये फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू के अंदर आता है लिगामेंट, Cartilage और एक टर्म और आता है पेरिस्टोन, पेरिस्टोमियम। इतना डीपली मैं ऐसे पूछेगा नहीं, ठीक है। चलिए आगे समझते हैं बच्चों। अच्छा आगे नहीं दिया हुआ है, ठीक है, आगे समझते हैं। दो टर्म यहां पे हमको समझना है, एक है लिगामेंट और दूसरा है टेंडन। टेंडन को हिंदी में हम लोग कंडरा बोलते हैं भाई, ठीक है, और लिगामेंट को स्नायु। ये करता क्या है सर, समझना। आप जानते हो तो कमेंट करो जल्दी से, मैं कमेंट आपका देख रहा हूं कि आखिर लिगामेंट करता क्या है, कमेंट करो।
जल्दी से कमेंट करो, इसीलिए बिन्नी गुस्सा रही है, वो छूट गया। अरे कुछ नहीं छूटा है भाई, आज तो पूरा पढ़ा ही देना है। चलो आ जाओ समझते हैं। टेंडन्स एक तरह का फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू है, कुछ देर पहले बताया, अभी पिछले स्लाइड में लिखा है। बोन की सतह पे फाइब्रस कनेक्टिव टिश्यू होता है जिसमें लिगामेंट हो गया और टेंडन हो गया। लिगामेंट और Cartilage लिख दें क्या यार, सॉरी बच्चों यहाँ पे मिस्टेक हो गया, लिगामेंट और टेंडन होगा। चलो हाँ, तो लिगामेंट और टेंडन का फंक्शन जरा बताइए। तो आप बोलिएगा जो टेंडन होता है सर वो बोन से बोन टू मसल्स और ligament muscles, sorry bone to bone, ये दोनों टर्म बहुत बार पूछे जाते हैं, अभी के अभी याद कर लो। लिगामेंट थोड़ा सा लचीला होता है, अगर दो कठोर चीज को जोड़ने के लिए बच्चों लचीलापन की आवश्यकता होती है, इसीलिए लिगामेंट बोन टू बोन को जोड़ता है और बोन को मसल्स जोड़ने के लिए टेंडन रिस्पॉन्सिबल है। ठीक है, टेंडन मसल्स टू बोन या बोन टू मसल्स या मसल्स टू बोन। ठीक है, आगे बढ़ता हूं, यहां तक क्लियर है। चलो आगे बढ़ू, अभी तक कोई दिक्कत नहीं है सर, अब आगे बढ़ जाइए। ठीक है, आगे बढ़ो। अच्छा, एक टर्म बोन मैरो, अगला हेडिंग थोड़ा सा समझना बच्चों, बोन मैरो के बारे में बात कर रहा हूं। ठीक है, इसके बाद अपन पहुंच जाएंगे फिर बोन पे। एक छोटा सा टॉपिक और बच गया है, बोन मैरो, जिसे हिंदी में हम लोग अस्थि मजा, मजा पिए हो ना, अस्थि मजा बोलते हैं। ये जनरली होता क्या है, देखो बच्चों, ये जो हड्डी है ना, सपोज that ये हड्डी है, एक कैविटी में अंदर यहाँ पे ही बोन मैरो प्रेजेंट होता है, बोन कैविटी के अंदर। ठीक है, क्या मैं बोल रहा हूं, ये बोन है, बोन के ये जो अंदर वाला कैविटी है इसे बोन कैविटी बोलिए।
और इसमें क्या प्रेजेंट होता है? बोन मैरो, ठीक है। ये जो स्ट्रक्चर है, ये वाला स्ट्रक्चर, इसमें बोन मैरो प्रेजेंट होता है। तो इसमें ये जो स्ट्रक्चर है बोन मैरो, ये करता क्या है सर? ये आरबीसी का निर्माण करता है, रेड ब्लड सेल का निर्माण करता है। ये भी क्वेश्चन पूछे गए हैं। जनरली दो प्रकार के होता है बच्चों, एक होता है येलो बोन मैरो और दूसरा red bone marrow. Red bone marrow का फंक्शन तो आपने समझ लिया कि रेड बोन मैरो क्या करता है। रेड बोन मैरो आरबीसी का निर्माण करता है और येलो बोन मैरो क्या करता है, आइए दोनों को समझते हैं। सबसे पहले रेड बोन मैरो, यह अस्थि का सिरों अथवा किनारों पे पाई जाती है। लाल अस्थि मज्जा लाल एवं श्वेत रुधिर कोशिका यानी रेड ब्लड सेल और व्हाइट ब्लड सेल का निर्माण करता है, साथ में प्लेटलेट्स का निर्माण करता है। यही तो ब्लड में प्रेजेंट होता है, आरबीसी, डब्ल्यूबीसी और प्लेटलेट्स, ठीक है। इसके बाद येलो बोन मैरो की बात करें तो यह अस्थियों के मध्य भाग में प्रेजेंट होता है। कहां पे? मिडिल में, ठीक है। पीली अस्थि मज्जा कुछ मात्रा में श्वेत रुधिर कोशिका का निर्माण करता है यानी डब्ल्यूबीसी का निर्माण करता है, ठीक है बच्चों, याद रखिएगा। डब्ल्यूबीसी का निर्माण दोनों करता है, रेड वाला भी करता है, येलो वाला भी करता है, लेकिन रेड वाला आरबीसी और प्लेटलेट्स का भी निर्माण करता है। तो मुक्ता बोल सकते हैं कि जो बोन मैरो होता है, अस्थि मज्जा होता है, वो सर जनरली ब्लड सेल का निर्माण करता है, ठीक है, ब्लड कोशिका। चलो आगे बढ़ते हैं। अब हमें समझना है बोन और Cartilage का डिफरेंस। बोन हम पीछे पढ़ा चुके हैं, Cartilage यहाँ पे हम साथ साथ आपको समझा देंगे, ठीक है। तो सबसे पहले बोन के बारे में, अस्थियां कठोर अप्रत्यस्थ दृढ़ अंग है जो कोशिरुका कंकाल को निर्मित करता है। केसुरुकी, सॉरी, केसु, केसुरुकी यानी वर्टिब्रे Skeleton System का निर्माण करता है। अस्थियां दो प्रकार की होती है, ठोस और स्पंज, ठीक है बच्चों, आगे मैं बात करूंगा, ठीक है। अस्थि कोशिका को ओस्टियोसाइट्स कहा जाता है। साइट्स कहने का मतलब बच्चों सेल, कहीं भी बायोलॉजी में सी वाई टी एस नजर आ जाए समझ जाइएगा ये सेल की बात कर रहा है। ओस्टियो कहने का मतलब बोन, जो बोन सेल होता है उसे हम लोग ओस्टियोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। अस्थियों रक्त वाहिका में उपस्थित हो, अस्थियों में रक्त वाहिका उपस्थित होता है, रेड बोन मैरो सेल की बात हो रहा है जो अस्थियों में उपस्थित होता है। अस्थियों में मैट्रिक्स कार्बोनिक अकार्बनिक दोनों प्रकार के होते हैं, मैं बात कर चुका हूं। कैल्शियम लवण भी होता है और ये बाइडायरेक्शनल वृद्धि होता इसमें होती है। बाइडायरेक्शनल कहने का मतलब आपका तो ग्रोथ भी तो कर रहा है और साथ में ऐसे फैल भी तो रहा है शरीर, है ना, तो बाई डायरेक्शनल ग्रोथ के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। अब बात करते हैं बच्चों Cartilage के बारे में, जिसे उपास्थि, उपस्थि, उपास्थित बोला जाता है। उपास्थित कोमल प्रत्यस्थ लो, लोचशील संयोजी ऊतक है जो अस्थियों के परस्पर घर्षण से सुरक्षा प्रदान करता है। देखो ये जनरली करता क्या है बताता हूं, पानी पी लेने दो। सर पीडीएफ सेंड कर दीजिएगा, कर दूंगा भाई। और कम से कम 300 लाइक करो, तो अभी तक लाइक नहीं किए हो जल्दी से करो लाइक, है ना। देखो अब बात कर रहे हैं Cartilage. Cartilage यानी ल, लचीला सील संयोजी ऊतक है, बिल्कुल कोमल होता है। जैसे ये दो हड्डी है, एक ये हड्डी और दूसरा ये हड्डी, ये दोनों हड्डी ऐसे ऐसे हिल रहा है, हिल रहा है कि नहीं हिल रहा है? तो यहाँ पे तो सर घर्षण हो रहा होगा। दो चीज, सपोज ये दो पेन है, ऐसे ऐसे करेंगे, कुछ दिन के बाद यहाँ पे क्या होता है, खि-, खिया जाता है, ठीक है। क्यों होता है? ड्यू टू फ्रिक्शन, घर्षण के कारण। तो घर्षण को कम करने के लिए यहाँ पे Cartilage लगा हुआ होता है बच्चों, ठीक है। ये जनरली तीन प्रकार के होता है, हाइलिन, फाइब्रस और इलेस्टिक, ठीक है। हाइलिन Cartilage, फाइब्रस और इलेस्टिक Cartilage. मैं बात करूंगा जब मैं ज्वाइंट्स पढ़ाऊंगा ना, तो वहां पे अगला लेक्चर में मैं आपको लिखाऊंगा कि कौन-कौन ज्वाइंट्स के बीच कौन-कौन Cartilage प्रेजेंट है, वो भी पूछा जाता है। Cartilage की सेल को हम लोग कॉन्ड्रियोसाइट्स कहते हैं, ठीक है। कॉन्ड्रो, कॉन्ड्रोबड कहने का मतलब Cartilage और साइट्स कहने का मतलब बच्चों सेल, यानी Cartilage का सेल को कॉन्ड्रोकाइट्स। और ओस्टियोकाइट्स, ओस्टियोकाइट्स किसको बोलेंगे? ओस्टियोसाइट्स हम लोग बोलेंगे अस्थि का कोशिका का। Cartilage में, एक मिनट क्या हुआ, चलिए हाँ, Cartilage में रक्त वाहिका अनुपस्थित होता है, बहुत इंपॉर्टेंट चीज। जो Cartilage होता है उसमें किसी तरीका का रेड सेल या ब्लड सेल नहीं प्रेजेंट होता है। किसी तरीका का ब्लड सेल प्रेजेंट होता है कि नहीं होता है सर? नहीं होता है। लेकिन बोन में ब्लड सेल होता है कि नहीं होता है सर? बिल्कुल होता है। उपास्थि <clears throat> उपासित यानी Cartilage में मैट्रिक्स पूर्ण रूप से कार्बनिक होता है या कैल्शियम लवण, चलो ठीक है। और ये यूनिडायरेक्शनल वृद्धि के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है।
अब आगे समझिए। अब बच्चों हम लोग ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम के बारे में अध्ययन करने जा रहे हैं, जिसका आप वेट कर रहे थे, अब उस घड़ी का इंतजार आ चुका है। तो एक बार वीडियो को जल्दी से दबा कर शेयर कर दो तो, ठीक है। उसके बाद हम लोग ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम के बारे में अध्ययन करेंगे, ठीक है। इसके बाद हम लोग क्या पढ़ेंगे भाई, human skeletal system. Sir starting से तो वही पढ़ रहे थे, उधर थ्योरी पढ़ रहे थे, अब फील आएगा, हड्डी गिनवाएंगे, 206 हड्डी गिनवाना है, ठीक है। देखो ह्यूमन स्केलेटल सिस्टम जनरली दो भागों में इसे कैटेगराइज किया गया है। एक होता है अक्षीय कंकाल एक्सियल स्केलेटन और दूसरा अपेंडिकुलर स्केलेटन जिसे उपांगीय कंकाल बोला जाता है। ये तकरीबन 126 होते हैं बच्चों, ठीक है। और एक्सियल स्केलेटन 80 नंबर में होता है, याद रखना है। जिसमें एक्सियल में बात करें तो ये खोपड़ी हो गया। एक्सियल कहने का मतलब एक्सिस की ओर, ठीक है। यहां से चलो खोपड़ी, खोपड़ी वाला, ठीक है, ये खोपड़ी हो गया, ये पूरा चेहरा वाला हड्डी आ जाएगा एक्सियल के अंदर। इसके बाद ये हड्डी आ जाएगा स्टर्नम, ये रिब्स वाला हड्डी आ जाएगा, ठीक है। और ये नीचे चलते चलते यहां तक आ जाएगा, स्टर्नम तक आएगा, यहीं तक रहता है, ठीक है, एक्सियल स्केलेटन। इसके बाद अपेंडिकुलर स्केलेटन 126 होते हैं, जिसमें ये हाथ वाला पूरा हड्डी, दोनों हाथ वाला, पैर वाला पूरा हड्डी आ जाएगा। इसके साथ साथ पेक्टोरल गर्डल और पेल्विक गर्डल, ठीक है, गर्डल्स Bones भी आ जाते हैं। देखो तो बात करते हैं एक्सियल स्केलेटन में खोपड़ी में कितना हड्डी होता है सर, 29 हड्डी होता है। अभी मैं गिनवाऊंगा कि 29 हड्डी कहां कहां पे होता है, ठीक है। और मेरुदंड वर्टिब्रल कॉलम जन्म के समय 33 होता है और वयस्क में ये 26 हो जाता है। ये रेलवे का क्वेश्चन है, याद कर लेना, स्टार मैं दे दे रहा हूं, ठीक है। वर्टिब्रल कॉलम जब बच्चे जन्म लेते हैं तो उस टाइम 33 होते हैं, बाद में ये 26 हो जाते हैं। मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि जब हम लोग ग्रोथ करते हैं तो बोन जो है वो भराते जाता है, भराते जाता है और एक सिंगल बोन का निर्माण हो जाता है, ठीक है। इसके बाद पसलियां, ये जो आपका पसलियां है ना, 12 इधर 12 इधर, ये 24 होते हैं बच्चों, 12 पेयर 24 अस्थि यहाँ पे होता है। और स्टर्नम ये वाला जहां पे आपका पसलियां एक दूसरे से जुड़ा हुआ है, यहां से ऐसे स्टर्नम सिंगल हड्डी होता है, इसे स्टर्नम बोला जाता है, ठीक है। उरोसित पदों का अस्थियां यानी लिम्स बोन, फोर लिम्स हाथ वाला और पैर वाला, दोनों हड्डी मिलाकर 120 हड्डी होता है। और ग्रडल्स हिप बोन जिसे बोला जाता है, हिप बोन, ये 6 होता है। चलो मैं बात करता हूं, अब स्टार्ट करता हूं खोपड़ी बोन, ठीक है बच्चों, खोपड़ी बोन स्टार्ट करते हैं। रेडी हो पढ़ने के लिए खोपड़ी? जी सर। अच्छा इधर इधर ही आ गया है, इसको अगर यहां से उठा के ड्रैग इमेज क्या हो रहा है, चलो कोई नहीं, यहाँ पे समझते हैं। खोपड़ी की जो हड्डी होती है बच्चों वो उनतीस होती है। कितना होता है सर? वो टोटल उनतीस होता है। जिसमें मैं बात करता हूं, यहां से देखो, यहां से पहले समझो, ठीक है, तो वरना लिखना पड़ेगा, सारा कुछ तो लिखा हुआ है यहाँ पे। टोटल नंबर में कितना होता है? उनतीस होता है। अरे यार सही से होना, चलो हाँ उनतीस होता है, जिसमें <clears throat> क्रेनियम यानी कपाल वाला होता है, कपाल वाला हड्डी, ठीक है, चेहरा वाला भी हड्डी आ जाता है। तो क्रेनियम बोन आठ होता है और चेहरा वाला जो फेशियल बोन होता है वो चौदह नंबर में होता है। ईयर वाला भी हड्डी हो जाता है, जिसे मिस ट्रिक इसका रखना, एम आई ए से ट्रिक से याद कर लेना, मैलियस इनकस स्टेप, ठीक है, गुने दो कर देना, छह हड्डी होता है। हायोड बोन, ठीक है, एक होता है। हायोड बोन बच्चों जीभ के यहां पे होता है, ऐसे होता है इस टाइप से, यू स्ट्रक्चर, ठीक है, ये एक होता है। टोटल उनतीस नंबर में। सबसे पहले हम लोग कपाल वाला देखते हैं क्रेनियम, जिसमें ओसीपिटल एक, पेराइटल दो, फ्रंटल एक, टेम्पोरल दो, स्फेनोइड एक, इथमोइड एक, ठीक है। आइए फ्रंटल ये वाला हड्डी, कौन सा हड्डी बच्चों? फ्रंटल ये वाला हड्डी, ये जो आपका हड्डी नजर आ रहा है कपाल में, ये फ्रंटल बोन इसे कहते हैं। इस पे लिख लो, ये तुम्हारा कौन सा हड्डी है? फ्रंटल। इसका नंबर कितना होता है? इसका नंबर एक होता है, ठीक है। इसके बाद यहाँ पे पेराइटल बोन होता है, ये साइड, ये साइड बच्चों पेराइटल बोन होता है, ठीक है, ये साइड खोपड़ी की ये साइड, इधर और इधर, यहाँ पे पेराइटल बोन होता है, ये नंबर में दो है। इसके बाद पेराइटल के देखो, ये हो गया फ्रंटल, ये हो गया पेराइटल, इसके जस्ट नीचे कनपट्टी जिसे बोला जाता है, कनपट्टी, ये टेम्पोरल बोन होता है, ये भी दो नंबर में होता है, दो दो चार एक पांच। अब एक बच गया ओसीपिटल, पीछे वाला साइड, ये साइड जो हड्डी हो गया, यहां के बाद पीछे वाला साइड जो हो गया ये ओसीपिटल बोन, ये एक नंबर में होता है, ठीक है, दो दो चार दो छह एक सात एक आठ, ठीक है। अब इसके बाद दो दो चार छह हुआ, दो चीज और, एक होता है अस्फेनॉइड, यहां के बाद ये जो हड्डी है ना, ये वाला हड्डी, ये वाला हड्डी, यहां से देखो ऐसे आके ऐसे देखो, मैं जैसे जैसे बोल रहा हूं वैसे वैसे हाथ से देखो, यहाँ पे भी हड्डी होगा, इस हड्डी को अस्फेनॉइड बोलते हैं और ये एक होता है, ठीक है।
और एक होता है इथीमॉइड, ये तो इधर से नजर नहीं आएगा, अंदर साइड में होता है, ठीक है। यहाँ पे आंख वाला जो कैविटी है ना, आंख के अंदर वाला, अंदर साइड में इथीमॉइड, ये एक नंबर हो गया। तो यानी कहने का मतलब टोटल कपाल वाला हड्डी जो हो गया वो आठ हो गया, ठीक है बच्चों। अब चेहरा का <coughs> चेहरा की हड्डी देखते हैं। तो ये जो देखो सबसे पहले नाक वाला नेजल बोन, ये दो होता है। नेजल बोन कितना होता है? दो होता है। इसको दूसरा कलर से लिखो, एकदम बिल्कुल ऐसे जैसे पीडीएफ देंगे ना वो ऐसे याद कर लेना, मजा आ जाएगा, ठीक है। कॉलेज में भी जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है, कॉलेज में भी जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा। नेजल बोन, ठीक है। इसके बाद देखो बच्चों, मैं बता रहा हूं, समझना अच्छे से। एस्फेनॉइड के जस्ट नीचे ये जो हड्डी है ना, यहां पे हड्डी मैं बता रहा था, ये साइड हड्डी एस्फेनॉइड होता है। इसके जस्ट नीचे एक देखो ऐसे हड्डी होता है, कहाँ गया वाला हड्डी, हाँ ये वाला देखो, जो ग्रीन कलर से मैं दर्शा रहा हूं ना, ये वाला हड्डी देखो, ये एक तरह का प्लेट है, समझा। गाल के ऊपर, ये जो गाल है इसके ऊपर ये वाला देखो, ये ऐसे निकला हुआ है ना, ये प्लेट, इसे जाइगोमेटिक बोन बोलते हैं। एक साइड इधर होता है और एक इधर होता है। ये भी नंबर में कितना होता है, ये भी नंबर में दो होता है, ठीक है। इसके बाद आंख के नीचे लैक्मेरियल बोन, दो आंख दो नंबर में होगा, ठीक है। उसके बाद हाँ ये वाला हड्डी देखो, ये जा बोन, मैक्सिला और मैंडिबल को जा बोन बोला जाता है, जबरा की हड्डी। ऊपर वाला को मैक्सिला और नीचे वाला को मैंडिबल। तो मैक्सिला नंबर में दो होता है और मैंडिबल नंबर में एक होता है, ठीक है। कितना हो गया जी, दो दो चार दो छह दो आठ और एक नौ, यानी पांच हड्डी और कम रहा है। एक होता है भोमर, वही थ्री डी स्ट्रक्चर में आपको नजर आएगा, अंदर साइड में होता है, एक होता है नौ एक दस। अब कौन छूटा, पैलेटाइन नहीं करवाया, अच्छा एक पैलेटाइन अंदर होता है बच्चों, अंदर, ठीक है। पैलेटाइन आपको नंबर में दो होगा और एक टर्वेनाइल छूट रहा है, ये भी नंबर में दो होता है। दो दो चार, दो छह, दो आठ, दो दस, दो बारह, दो चौदह, यानी आपका चेहरा में चौदह बोन होता है, कपाल में आठ बोन होता है। अब बच गया ईयर वाला, तो ईयर वाला याद रखना, यहाँ पे मैं करवा रहा हूं, कहाँ गया, हाँ ईयर बोन ये छह होता है, M I S malleus, incus, stapes. Stapes आपके शरीर का सबसे छोटी हड्डी है। क्या बच्चों, शरीर का सबसे छोटी हड्डी स्टेप्स है। फांसी लेने ये तो ये वाला हड्डी नहीं टूटता है, ये ग्लैंड, अरे एप्पल ग्लैंड, ग्लैंड सेपल इसे बोला जाता है, ये वाला कंठ, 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 यही कसा जाता है, ठीक है, हड्डी नहीं टूटता है। स्टेप्स ये दोनों कान में प्रेजेंट होगा बच्चों, ये सबसे छोटी हड्डी है, ये भी प्रश्न पूछा हुआ है, ठीक है। ये नंबर में दो होते हैं, तो टोटल छह हड्डी हो गया, ठीक है, तो छह हड्डी और एक हाइओड बोन, ये वाला बताया ना यहाँ पे इस टाइप से, जिसमें इससे जीभ लटका हुआ होता है, हाइओड बोन से लिख लो, जीभ से कनेक्ट होता है। तो आपने उनतीस बोन देख लिया कि उनतीस बोन कहां कहां होता है। अभी तो बहुत सारा बचा हुआ है। अब एक्सियल स्केलेटन में हम लोग उनतीस अस्थियां स्कल वाला देख लिए। अब मेरुदंड यानी बैकबोन, पीछे वाला, ये वाला यहां से जो ऐसे गया है मेरुदंड, जिसे वर्टिब्रल कॉलम बोला जाता है, बैकबोन, रीढ़ की हड्डी, ठीक है। मेरुदंड केशरूप दंड है, ठीक है, यही वर्टिब्रल कॉलम। रीढ़ की हड्डी भी कहा जाता है। यह तैतीस कोशि, के, कोशिका से निर्मित एक लंबी संरचना है जिससे सिर से पूंछ तक निकलती है, पांच भागों में वर्गीकृत है। यानी यहां से शरीर से स्टार्ट होता है और पीछे तक जाता है। ये जनरली आपके शरीर को सपोर्ट करता है स्टैंड अप होने के लिए। आप खड़े हैं with the help of vertebral column, जिसमें सर्वाइकल ग्रीवा बोन सात होता है, ठीक है बच्चों। ऊपर से मैं चल रहा हूं, ऊपर से सर्वाइकल बोन, ये इसको डिटेल में जानते हो, ये सब सारा बोन जो है यूट्यूब पे देख लेना, कुछ कुछ फिजियोथेरेपिस्ट डॉक्टर हैं वो इसको पुटका के दर्द ठीक करते हैं, ठीक है। बहुत तरह से फिजियोथेरेपी से भी आजकल बहुत अच्छा अच्छा इलाज हो रहा है, ठीक है जी। तो सर्वाइकल बोन सात, थोरेसिस बारह उसके जस्ट नीचे है ना, उसके बाद लंबर जिसे कटी पांच बोलते हैं, सैक्रम उसके नीचे पांच, कोकाइक्स पांच यानी तैतीस। आपको जो B.sc Nursing वाला एग्जाम देगा वो पूरा याद कर लेना, बाकी बैकबोन अगर पूछे तो तैतीस। जो Paramedical का एग्जाम देगा वो आपको हड्डी का नाम नहीं याद करना, Paramedical वाले मैं बता दूं आपको बस याद रखना है खोपड़ी में हड्डी कितना होता है सर, छह होता है, और आंख में हड्डी कितना होता है, सॉरी कान में हड्डी, खोपड़ी में हड्डी उनतीस होता है, कान में हड्डी छह होता है सर, ठीक है, कपाल में हड्डी आठ होता है, याद रखिएगा। और चौदह हड्डी फेस में होता है, फेशियल हड्डी चौदह होता है, ये आपको याद रखना है। बाकी जो B.sc Nursing का एग्जाम एग्जाम देगा उसको इतना डिटेलिंग पता होना चाहिए, ठीक है। तो सर्वाइकल बोन सात, और यहाँ पे याद रख लेना बैकबोन मेरुदंड में कितनी हड्डी होता है, तो मेरुदंड में तैतीस हड्डी होता है, ठीक है जी, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, पीछे वाला हड्डी देख लिए तैतीस, उनतीस प्लस तैतीस अपन कंप्लीट कर लिए। अब हम लोग पसलिया देख रहे हैं, पसलिया मतलब ये वाला चौबीस हड्डी की बात करूंगा बच्चों, पसलिया हड्डी चौबीस होती है। आइए समझते हैं, पसलिया को चपटी अस्थि भी बोलते हैं, फ्लैट बोन। अरे फ्लैट तो है ना भाई, तो चपटी तो बोलेंगे, फ्लैट बोन कहा जाता है। ये जनरली क्या करता है, इंटरनल ऑर्गन, स्टार्टिंग में भी मैं बताया हूं कि विसरल ऑर्गन इंटरनल ऑर्गन को प्रोटेक्शन देने का काम करता है। ये चौबीस पसलियां होता है, बारह जोड़ा होता है। बच्चे अक्सर यही कंफ्यूज हो जाते हैं। रिब्स पसलियां पूछे तो चौबीस होता है नंबर में, ठीक है, चौबीस पसलियां लिखिए। अगर जोड़ा पूछे तो बारह जोड़ा, इतना तो पता होना चाहिए, ठीक है। एक से सात जोड़े तक कुल चौदह पसलियां पीछे की ओर जो भट्टी, देखो ये कैसे जुड़ा हुआ होता है। थ्री डी तो अभी दिखा नहीं सकते हैं, मैं जब वो क्लासेस करवाता हूं तो दिखाता हूं बच्चों को मेन क्लासेस में। यहां से ऐसे पीछे की ओर जो आपका वर्टिब्री पीछे से निकला है ना, देखना ये जो आपका पीछे वाला वर्टिब्री निकला है, ये वर्टिब्री से आगे से ऐसे हड्डी पूरा जुड़ा हुआ है, तब तो जाकर आपका एक कैविटी अंदर बन रहा है। इसी कैविटी में आपका हर एक ऑर्गन्स है, लंग्स है, ठीक है, फेफड़ा जिसे बोलते हो, हार्ट बोलते हो, सब इसी के अंदर है, उसको तो प्रोटेक्शन देने का काम कर रहा है ना, ठीक है। तो एक से सात जोड़े पीछे मेरुदंड थोरेसिस वर्टिब्रे से जुड़ा हुआ होता है एस्टर। और ये जो हड्डी है बच्चों, ये वाला हड्डी पीछे वाला तो मैं बता चुका हूं कि वर्टिब्री जिसे आप मेरुदंड बोल रहे हैं, आगे वाला को एस्टर्नम बोला जाता है, नंबर एक। ये वाला जो हड्डी आप लोग देखोगे यहाँ पे हड्डी होता है एस्टर्नम, एक ही हड्डी होता है, ठीक है, एस्टर्नम। तो एस्टर्नम आगे पूछे कि रिब्स जो है पसलियां कैसे जुड़ा हुआ होता है, तो आगे एस्टर्नम से जुड़ा हुआ होता है और पीछे वर्टिब्री कॉलम से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है, ये चीज याद रखिएगा। इसी तरीका से आठवें और दसवें जोड़े में छह पसलियां सामने, ये तो वही चीज बताया हुआ है। <clears throat> देखो यहां से दो क्वेश्चन पूछते हैं। पहला, एक पूछा जाता है फॉल्स रिब्स, ये भी रिब्स है लेकिन नाम इसका फॉल्स रिब है। ये जनरली छह पसली होता है और एक होता है फ्लोटिंग रिब्स, ये जनरली चार पसली होता है, यानी दो जोड़ा बोल सकते हैं, आ, चार पसली लिख लो, दो जोड़ा, हाँ इतना तो पता होना चाहिए। तो देखो फ्लोटिंग रिब्स ग्यारहवें और बारहवें जोड़ा, क्वेश्चन ये भी पूछेगा B.sc Nursing में कि फ्लोटिंग रिब्स कौन सा जोड़े के बोलते हैं, तो ग्यारहवीं और बारहवीं, ठीक है, एक से चौदह तक, एक से बच्चों याद रखिएगा, एक से सात तक क्या होता है ट्रू रिब्स, उसके बाद फॉल्स रिब सात से लेके यानी आठवां जोड़ा से लेके आठ से लेके दसवां तक फॉल्स रिब्स, उसके बाद ग्यारहवां और बारहवां फ्लोटिंग रिब्स, ठीक है, ग्यारहवां और बारहवां फ्लोटिंग रिब्स आपको याद होना चाहिए एक चीज। तो आठवें से दसवें जोड़े तक कुल छह पसलियां सामने की ओर अरोसित में प्रत्यस्थ न जुड़कर अपने ऊपर पसलियों से जुड़ी होती है, इसीलिए इसे हम लोग फॉल्स रिब्स बोलते हैं। यानी कहने का मतलब फॉल्स रिब्स इसलिए बोलते हैं कि वो कुछ कुछ रिब्स ऐसे हैं जो पीछे जाकर अपने आप से जुड़ जाते हैं, इसीलिए फॉल्स रिब्स बोला जाता है। उसके बाद कुछ कुछ ऐसे रिब्स हैं जो फ्लोटिंग करते हैं। देखो चार पसलियां पीछे की ओर बच के शुरुका से जुड़ी होती है, परंतु आगे की ओर पूर्णतः स्वतंत्र रूप से फ्लोटिंग होती है। पीछे से तो देखो पीछे से ग्यारहवीं और बारहवीं जुड़ी होती है, लेकिन आगे से वो नहीं जुड़ी होती है, वो फ्लोट करते रहती है, इसीलिए इसे फ्लोटिंग रिब्स बोलते हैं। तो कुल मिलाकर यहां से आपको याद रखना है, मैं पॉइंट लिख देता हूं जो एग्जाम में पूछे जाते हैं। चौबीस होता है।
बारह पेयर्स, ठीक है। ट्रू रिब्स के बात करें चौदह होता है, एक से लेके सात तक। फॉल्स रिब्स छह होता है, आठ से लेके दस तक। और फ्लोटिंग रिब्स, यही क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है। लो फ्लोटिंग रिब्स कितना होता है, चौदह और छह, हाँ चार होता है, ग्यारह और बारह पेयर्स, ठीक है। कुल मिलाकर आपको ये याद रखना है, काम खत्म। चलो भाई, हाँ जी बात करूंगा, चलो आगे बढ़ो। अब बात करते हैं स्टर्नम। देखो स्टर्नम मैं बता चुका हूं पहले, यहाँ पे हड्डी होती है, इसे ब्रेस्ट बोन भी बोला जाता है। स्टर्नम को क्या बोलते हैं बच्चों? ब्रेस्ट बोन बोलते हैं, ठीक है, याद रखना, क्योंकि छाती के ऊपर, छाती तो आखिर इसी को बोलते हैं ना, तो ब्रेस्ट बोन इसे बोला जाता है। इस टाइप की हड्डी होता है जो आप देख रहे हो ना, बिल्कुल इसी टाइप से ऐसे हड्डी होता है, जहां पे देखो पहला <clears throat> रिब्स, यहाँ से दूसरा रिब्स, यहाँ से तीसरा रिब्स, यहाँ से चौथा रिब्स, पांचवा रिब्स, छठा रिब्स, सातवां रिब्स, ठीक है, इस टाइप से दोनों साइड से कनेक्टेड होता है, ठीक है। आपने फिगर देखकर समझ लिया होगा। अब हम लोग बात करते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटन के, यानी कहने का मतलब बच्चों एक अस्सी हड्डी आपने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। कैसे अस्सी हड्डी कंप्लीट कर लिए सर? नहीं किया। स्कल में कितना देखा? स्कल में उनतीस देख लिया। वर्टिब्री कॉलम में आपने देखा छब्बीस, ठीक है। उसके बाद रिब्स में चौबीस, इसके बाद एक स्टर्नम, एक जोड़ो कितना होता है तीस, नौ एक दस, दस दस बीस के जीरो, दो दो चार दो छह दो आठ, अस्सी हड्डी आपने कंप्लीट कर लिया, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं, अब हम लोग आगे बढ़ते हैं और अब बच्चों क्या देखेंगे, अब एक सौ कितना हड्डी बच रहा है, एक सौ छब्बीस हड्डी और देखना है ना, तो इसको देखेंगे अपेंडिकुलर स्केलेटन। थोड़ा सा पानी पी लेता हूं, उसके बाद स्टार्ट करता हूं, ठीक है। अपेंडिकुलर स्केलेटन, चलिए बच्चों, ठीक है, आइए अब हम लोग बात करते हैं अपेंडिकुलर स्केलेटन के बारे में, समझते हैं। आ जाओ सारे, आ जाओ, कहीं गए नहीं ना कि थक गए हो जी, कुछ भाग गया। चलो छुट्टी कैसे हो जाएगा हैं? दस दस घंटा क्लास करने की आदत डाल लो, छुट्टी छुट्टी करते रहते हो। बोलोगे भी सर क्रैश कोर्स ज्वाइन किए हैं और क्रैश कोर्स में भी आप क्वेश्चन सिर्फ करवा रहे हैं, ठीक है। क्वेश्चन करवाना रहता तो मेरे लिए बहुत आसान होता है, दस क्वेश्चन ले लाते, पंद्रह क्वेश्चन ले आते हैं, करवा देते, ठीक है। तो यहाँ क्रैश कोर्स ये इंस्टीट्यूट है बच्चों, समझना चाहिए आपको, ठीक है। हमारे ऊपर रिस्पॉन्सिबिलिटी है, आपने फी पे किया है, आपको पढ़ाना है, ठीक है। अब यह रिस्पॉन्सिबिलिटी आपको होना चाहिए कि पढ़ना है। चलिए आगे समझते हैं। इतना जल्दी आंख दर्द देने लगेगा, <clears throat> ड्रामा करते हो। अपेंडिकुलर स्केलेटन जिसे उपांगीय कंकाल बोला जाता है, मानव के उपांगीय कंकाल में जो संरचना आता है, <clears throat> जो जो आता है बच्चों अपेंडिकुलर स्केलेटन में, वो पहले अपर और fore limbs, shoulder, lower limbs, pelvic girdle, यानी कहने का मतलब ये हाथ की हड्डी को हम लोग फोर लिम्स बोलते हैं। अक्सर बच्चे कंफ्यूज रहते हैं फोर लिम्स और हिंद लिम्स के बारे में। दो टर्म अक्सर आप लोग कंफ्यूज रहते हैं, फोर लिम्स और एक होता है हिंड लिम्स। हिंड लिम्स पैर की हड्डी, फोर लिम्स हाथ की हड्डी, ठीक है। इसके साथ साथ ये वाला जो हड्डी है कंधा वाला हड्डी, क्लेविकल बोन, स्कैपुला, ये सब बात करेंगे इसमें, ठीक है। इसमें ये अपेंडिकुलर स्केलेटन में आता है। इसके साथ साथ पेल्विक गर्डल यानी हिप वाला बोन, ठीक है बच्चों, हिप वाला बोन किसमें आता है, पेल्विक गर्डल में। आइए जल्दी से हम लोग अध्ययन कर लेते हैं कौन कौन हड्डी होता है हाथ में, ठीक है जी। तो देखो, समझना, सीखना, सिखा रहा हूं। हाथ की हड्डी, ये वाला यहां से देखना, मेरा हाथ देखना, देखो ये जो हड्डी यहां से यहां तक है, ये हड्डी को ह्यूमरस बोल रहे हैं। कौन सा हड्डी? यहां से यहां तक, यहां से यहां तक हड्डी को ह्यूमरस, ठीक है। इसमें यहां से यहां तक हड्डी जो होता है फोर आर्म इसे बोला जाता है। इसमें दो हड्डी होता है बच्चों, एक होता है रेडिया और एक होता है अल्ना। एक होता है रेडिया और एक होता है अल्ना, एक होता है रेडियस और एक होता है अल्ना, एक होता है रेडियस और एक होता है अल्ना। इसके बाद हैंड का हड्डी, हाथ, हस्त जिसे बोला जाता है, ये जो है ना हस्त, हस्त ये वाला, इसका हड्डी, इसमें कलाई में ब्रिस्ट बोन जिसे बोला जाता है, नंबर में आठ होता है। ये पाम हो गया, पाम में हड्डी होता है, नंबर में पांच होता है, ठीक है। इसके बाद आप देखो एक दो तीन चार पांच छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह, चौदह हड्डी जिसे अंगुली की हड्डी बोला जाता है, ठीक है। तो आपने अभी देखा हाथ की हड्डी, ठीक है बच्चों, हाथ की हड्डी आपने देख लिया। अब बात आता है कि ह्यूमरस का नंबर कितना होता है। तो ह्यूमरस का नंबर एक होता है, रेडियस का भी नंबर एक होता है, अल्ना का भी नंबर एक होता है, ठीक है। आठ कार्पेल, पांच मेटाकार्पेल, चौदह अंगुली। अरे कहाँ चले गए? हाँ, अब यहां पे देखो, चलो यहां पे आकर देखो, समझ में आ जाएगा। ये वाला जो हड्डी है, अभी हमने बताया रेड कलर से जो मैं कर रहा हूं, ये ह्यूमरस नंबर में एक, ह्यूमरस के नीचे एल्बो ज्वाइंट, उसके नीचे दो हड्डी, एक हड्डी ये वाला पीला कलर से और दूसरा हड्डी ग्रीन कलर से, रेडिया और अल्ना, रेडियस और अल्ना, ठीक है। इसके जस्ट नीचे कलाई की बोन होती है बच्चों, यहाँ पे ब्रीस्ट बोन, ठीक है। इसके बाद पाम वाला हड्डी जिसे कार्पेल और मेटाकार्पेल्स बोला जाता है, ये नंबर में पांच होते हैं। तो टोटल हड्डी कितना हो गया जी, जोड़ लीजिए ना सर, एक हो गया ह्यूमरस, एक हो गया रेडियस, एक हो गया अल्ना, आठ हो गया कार्पेल, पांच हो गया मेटाकार्पेल और चौदह। जल्दी से जोड़ के बताओ कितना हो गया, कितना हो गया, कैलकुलेशन करो भाई, हमको कैलकुलेशन नहीं आता है, कैलकुलेशन तुम लोग जानते हो, जल्दी से कमेंट करो। कार्पेल, एक बच्चा पूछा सर मेटा कार्पेल और कार्पेल, कलाई वाला हड्डी जो है ना वो मेटा कार्पेल्स, सॉरी ये हाथ वाला, ठीक है, हस्त जिसे बोला जाता है, ये मेटा कार्पेल हो गया और ये वाला कार्पेल हो गया ब्रिस्ट, कलाई की हड्डी जहां पे घड़ी घड़ी बनता है ना वो वाला। तीस, हाँ तो हाथ में हड्डी कितना हो गया बच्चों, तीस, याद रखना। चलो पेक्टोर सोल्जर बोला, अभी छोड़ दो, अभी पैर वाला हड्डी देख लेते हैं, इसके बाद हम लोग सोल्जर वाला हड्डी देखेंगे, फिर ये वाला, फिर क्लासेस खत्म, ठीक है। मानव के प्रत्येक पैर में ऊपरी भाग में, अर्थात, अच्छा सर तीस तो सर एक ही हाथ में बोले, ठीक है, तीस हड्डी एक हाथ में होता है भाई, ठीक है, आपके पास दो हाथ है तो टोटल हड्डी साठ हो गया, ठीक है रे, याद रखना। <clears throat> ये पॉइंट समझो, अर्थात जांग में एक हड्डी होता है फीमर बोन। ये वाला जो हड्डी है बच्चों, जांग की हड्डी, रेड कलर से देखते जाना है, ठीक है, इसे हम लोग फीमर बोन बोलते हैं। कौन सा हड्डी बोला जाता है? फीमर। ये सबसे लंबा बोन है, लंबा, सबसे लंबा, सबसे लंबा और सबसे स्ट्रांग, सबसे मजबूत हड्डी आपके शरीर का फीमर, ठीक है। यह मानव शरीर की सबसे लंबी अस्थि है। इसके नीचे घुटना, और घुटना पे देखो, आप अपने घुटना देखो, दोनों दो हड्डी, जो घुटना है अपना, आपका घुटना पे देखना एक कप लाइक स्ट्रक्चर होगा, कप की तरह घुटना के घुटना पे लगा हुआ होगा, उसे हम लोग पटेला बोलते हैं। उसे क्या बोलते हैं? पटेला। देखो यहाँ पे इस टाइप से गोल कलर का मैं बना रहा हूँ, ठीक है। ये क्या हो गया? ये पटेला हो गया। पटेला नामक अस्थि पाई जाती है जिसका आकार टोपी की तरह होता है। उसके जस्ट नीचे दो हड्डी और होता है, एक होता है बच्चों टीबिया और एक होता है, दूसरा कलर से बना रहा हूं, ग्रीन कलर से, फेबुला। फेबुला थोड़ा सा पतला होता है, टीबिया थोड़ा सा मजबूत होता है, मोटा होता है टीबिया, और एक होता है फिबुला। उसके जस्ट नीचे आइएगा तो पैर के नीचे जहां से मुड़ता है, यहां पे हड्डी का नाम है टार्सिल। जैसे वहां पे कार्पेल था, हाथ में यहाँ पे क्या था? कार्पेल, और पैर में टार्सिल। टार्सिल के अंदर जब आइएगा पैर में तो यहाँ पे मेटाटार्सल आपको मिलेगा, और उसके नीचे जो पैर है वो आपको फिर इसे फेलेंजेज बोला जाता है। चलो हम्म तो फीमर कितना होता है नंबर में? एक होता है, पटेला एक, टीबिया एक, फेबुला एक, टार्सेल सात, मेटाटार्सेल पांच, और फेलेंजेज कितना होता है जी? सर फेलेंजेज होता है सर चौदह। पैर में देखना जिस तरीका से हाथ में इस टाइप से बना हुआ है ना कट कट के, उसी तरीका से पैर में भी बना हुआ होगा। तो टोटल इसमें भी तीस, एक पैर में, दो पैर में तीस गुने दो यानी साठ हड्डी, ठीक है। तो साठ यहाँ पे हो गया पैर में और साठ हो गया हाथ में, तो एक सौ बीस तो हो गया सर, नौ हड्डी और बचा है, ठीक है। अपेंडिकुलर में एक सौ उनतीस होता है ना, सॉरी एक सौ छब्बीस होता है, छह हड्डी और बचा है, ठीक है। चलो तो यहाँ पे एक चीज और लिख लो, यहाँ पे लिख लो फोर लिम्स साठ हड्डी हो गया, हिंड लिम्स साठ। देखो बच्चों, जो Paramedical की तैयारी कर रहा है उसको हड्डी की एग्जैक्ट संख्या नहीं याद रखना है, बस याद रखना है हाथ में हड्डी कितना है, पैर में हड्डी कितना है, ठीक है। लेकिन जो B.sc Nursing ये सब एग्जाम देगा, बीसीसी एग्रीकल्चर देगा, उसको ये भी जानकारी होना चाहिए फेलेंजेस, मेटाटार्सल, टार्सल का नंबर कितना होता है, ठीक है। मैं पहले भी बोला था जब कोर्स लॉन्च हुआ था कि मुझे जब थ्योरी में पढ़ाऊंगा तो दोनों बैच को लेकर चलना है। कुछ कुछ बच्चे एडमिशन लिए B.sc Nursing वाले एग्जाम देने के लिए, इसीलिए मैं उनको पहले से बता दे रहा हूं भाई, ठीक है, वरना बोलोगे फिर अरे यार। चलो हाँ, तो ये याद रखना। अब छह हड्डी और बच रहा है ना, तो देखो सबसे पहले सोल्जर बोन समझते हैं, पेक्टोर ग्लर्डर। मनुष्य के अंश मेखला में चार अस्थियां होता है। कितना बच्चों? चार अस्थियां होता है, याद रखना। इसमें दो अर्ध भागों में अंश में लेखा के प्रत्येक ये स्कैपुला और क्लेविकल बोन। देखो बच्चों ध्यान देना, यहाँ पे देखो सभी बच्चे देखना, इसे ब्यूटी बोन भी बोला जाता है, कॉलर बोन भी बोला जाता है। यहां से एक हड्डी होगा ऐसे कॉलर पे, यहां से यहां देखो, इसे क्लेविकल या कॉलर बोन बोलते हैं, ठीक है। और यहाँ पे सोल्जर पे यहाँ पे एक हड्डी होता है, इसे स्कैपुला बोला जाता है। क्या बोला जाता है? स्कैपुला, ठीक है, याद रखना। इसे क्या बोलते हैं बच्चों? बोलो, कमेंट करो।
चलो यहाँ पे लिख लो भाई, स्कैपुला नंबर में दो, एक ये साइड और एक ये साइड, कंधा की हड्डी। इसी तरीका से एक होता है क्लेविकल, जो अभी मैं बताया, ये एक देखो यहां से एक साइड इधर एक साइड इधर, कॉलर दो होता है ना, क्लेविकल जिसे ब्यूटी बोन भी बोला जाता है और इसे कॉलर बोन भी बोला जाता है। ये नंबर में कितना होता है, दो, यानी चार हड्डी तो यहां से मिल गया, तो इसमें लिख दो plus soldier bone, soldier bone हो गया ना जी, हाँ सोल्जर बोन जिसे आप बोल सकते हैं पेक्टोरल गर्डल। ये कितना हो गया, ये चार हो गया, साठ साठ एक सौ बीस और चार एक सौ चौबीस, दो हड्डी और कमरा है, और दो हड्डी भी गिना देते हैं, ये पढ़ लेना, ठीक है। मानव पैर में ये तो आपको पढ़ा ही दिया से। हाँ, पेल्विक गर्डल कौन सा हड्डी बच्चों, पेल्विक गर्डल। अरे अरे मेरा बैटरी लो हो गया। देखना पेल्विक गर्डल के बारे में समझते हैं अच्छे से। पेल्विक गर्डल में बच्चों जनरली दो बोन होता है, कौन कौन होता है, एक होता है, अच्छा ये हिप बोन है यार, सही से लिखा नहीं है, कोई बात नहीं। <clears throat> मैं जो खोज रहा हूँ कहाँ चला गया, पीडीएफ डाला नहीं है। <clears throat> वेट करना लास्ट में। हम्म, ध्यान देना, पेल्विक गर्डल में बच्चों जनरली दो बोन होता है, एक होता है सैक्रम और दूसरा होता है कोकाइक्स, ठीक है। सैक्रम और कोकाइक्स ये नंबर में कितने होता है, एक एक। तो पेल्विक गर्डल में बोन की संख्या कितना हो गया, दो, ठीक है, मैं बताऊंगा, बस अभी याद रखो सैक्रम और कोकाइक्स। तो यहां पे लिख लो प्लस में पेल्विक गर्डल, दो बोन। तो 60 60 120 प्लस 6 126 आपने अपेंडिकुलर स्केलेटन में टोटल हड्डियां की संख्या देख लिया, ठीक है। अब एक चीज और पढ़ना आपको, हिप बोन। ये जो क्लेविकल और सैक्रम और कोकाइक्स जो है, इससे मिलके हिप बोन का निर्माण होता है। किस चीज का निर्माण होता है? Hip bone. ये जनरली तीन होता है बच्चों, इलियम, प्यूबिस और इस्कियम। इलियम, प्यूबिस और इस्कियम, इसे हिप बोन भी बोला जाता है। ये कुछ नहीं है, ये मॉडिफिकेशन है पेल्विक गर्डल का, ठीक है। आपके माइंड में प्रश्न आ रहा होगा सर ये बोन को काउंट क्यों नहीं किए? मैं ऑलरेडी काउंट कर लिया सैक्रम और कोकाइक्स, ये दोनों के मॉडिफिकेशन से हिप बोन का निर्माण होता है, जो जनरली नंबर में तीन होता है, ठीक है। देखो जैसे नवजात शिशु न्यू बोर्न बेबी में तीनों अस्थियां अलग अलग होती है, परंतु बाद में ये इंटीग्रेटेड होकर श्रोणी मेखला यानी एक बन जाता है, ठीक है। तीनों अस्थियां जो है संधि, देखो वही चीज लिखा हुआ है, सैक्रम कोकाइक्स बन जाता है, और कोई बात नहीं, जैसे स्टेट वाला। चलो ठीक है, तो आपने 126 हड्डी देख लिया, ठीक है जी। पढ़ लेना ये चीज, पेक्टोरल और पेल्विक गर्डल का डिफरेंस है और तो कुछ नहीं, पढ़ लो जल्दी जल्दी। यह वह भाग दोनों हाथ के मध्य में स्थित होता है, पेक्टोरल गर्डल, ठीक है। ये वाला जो हाथ के दोनों बीच वाला एरिया है, इसे पेक्टोरल गर्डल। इसकी ग्लेनॉइड कैविटी में हाथ में ह्यूमरस अस्थि एक सिरा से फीमर की एक सिरा से जुड़ा हुआ होता है। ये ग्लेनॉइड ये सब मैं आपको पढ़ा चुका हूं, ठीक है। तो चलो भाई, अब क्लासेस क्या घंटा के क्लासेस चल गया जी, क्या घंटा के क्लासेस चल गया जरा बताना कोई। अब वीडियो को शेयर कर दो सारे बच्चे, और जो नए बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने बच्चे चाहते हैं कि भाई मैं भी पढ़ाई कर सकूं, तो जल्दी से ज्वाइन कर लो। लिमिटेड ऑफर है, आज के बाद ऑफर समाप्त हो जाएगा। मेरा सारा क्लासेस एप्लीकेशन पे आपको मिलेगा, ऐसा नहीं है कि सारा यूट्यूब पे आपको अवेलेबल हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए, थैंक यू सो मच। और कोई डाउट है तो पूछ लो भाई, पढ़ाते पढ़ाते सुबह से मैं तो कुछ खाया भी नहीं हूँ, ठीक है। अब जाकर खाना खाऊंगा, सुबह से कुछ अभी तक नहीं खाया, तुम लोगों को पढ़ाने के चक्कर में पढ़ा देते हैं पढ़ा देते हैं पढ़ा देते हैं। कल देखो इतना पढ़ लेना, और कल जो है वो क्लास रहेगा तो मैसेज चला जाएगा। मैं सोच रहा हूँ कल क्लास लेकर आपका कंप्लीट करवा देता हूँ, ये बचा हुआ है आ, कुछ ज्वाइंट्स वगैरह और कुछ Cartilage और कुछ कुछ बीमारी है बचा हुआ। ये चैप्टर इतना डीपली क्यों लेकर गए सर? इसका वजह था कि मेन बैच में भी ये चैप्टर नहीं हुआ था, तो जो जो चैप्टर मेन बैच में नहीं हुआ उसे मैं डीपली लेकर चलूंगा, ठीक है। चलिए धन्यवाद, ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ाई करते रहिए भाई।
और लास्ट में कमेंट करके बच्चे आप लोग कमेंट नहीं करते, मैं सभी से रिक्वेस्ट करूंगा कि वीडियो एंड हो जा रहा है, मैं रिक्वेस्ट कर रहा हूं, ठीक है, टीचर एक रिक्वेस्ट कर रहा है तो आप सुन, उसको फॉलो कीजिए। कमेंट करके जरूर बताइएगा कि आपको समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है। मैं वो कमेंट देखता हूं और मुझे पता चलता है कि बच्चे को समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है, ठीक है। आपको कमेंट करना है क्लास कैसा लग रहा है, फीडबैक देना होता है, ठीक है, वीडियो जैसे एंड होता है कमेंट में, ठीक है। तो धन्यवाद, ऑल द वेरी बेस्ट, पढ़ाई करते रहिए, थैंक यू सो मच। फिर मिलते हैं कल की क्लासेस में।